नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ आपका दोस्त प्रदीप कुमार बांगड़े। आपका इस कार्यक्रम में स्वागत है, जिस कार्यक्रम का नाम है आपकी अनुरोध पर। दोस्तों, आज मैं आपको बताऊँगा भारतीय सिनेमा की मशहूर अभिनेत्री हंसा वाडकर, इनके जीवन परिचय के बारे में बताऊँगा। दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो आपसे अनुरोध है कि आप इसे लाइक करें, वीडियो के नीचे रेड कलर का बटन है उसे दबा के सब्सक्राइब करें, बाजू में एक बेल है उसे भी दबाएँ ताकि मैं जो भी वीडियो डालूं वो सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो चलिए दोस्तों, वीडियो की शुरुआत करते हैं। हंसा वाडकर एक मराठी और हिंदी फिल्म और भारतीय सिनेमा की मंच अभिनेत्री थी। उन्होंने अपने अभिनय की शुरुआत तेरह वर्ष की आयु में द्विभाषी फिल्म Vijaychi Lagne, जो कि 1936 में आई, इसमें एक अभिनेत्री के रूप में उन्होंने काम किया। Wadkar ने Bombay Talkies, Prabhat Film Company और National Studio जैसे प्रतिष्ठित फिल्मों में काम करके अपना नाम कमाया। उनकी ऐतिहासिक भूमिका Vishnupant Damle की Sant Sakhu, जो कि 1941 में आई थी, इसमें उन्होंने महिला संत साखू की भूमिका निभाई थी। Wadkar अपने समय की सबसे अधिक मांग वाली और सबसे आधुनिक हीरोइनों में से एक थी। हंसा वाडकर का जन्म 24 जनवरी 1923 को बंबई, महाराष्ट्र में हुआ। इन्होंने अपना कैरियर मात्र 13 साल की उम्र में शुरू कर दिया था। इनकी पहली फिल्म दो भाषाओं में बनी थी। फिल्म का नाम था Vijaychi Lagne, जो कि 1936 में आई थी। इनके पिता का नाम था भालचंद्र सलगांवकर और इनकी माता का नाम था सरस्वती। बचपन से ही ये अपने परदादी के प्रभाव में थी, जिन्हें जीजी के नाम से पुकारा जाता था। जीजी ने इन्हें नृत्य और संगीत में प्रशिक्षित करने के लिए कई अनुभवी शिक्षकों को लगाया, लेकिन शरारती स्वभाव होने के कारण वो किसी से कुछ नहीं सीखती थी। आखिरी में जीजी ने इन्हें स्वयं ही प्रशिक्षित किया। जीजी ने अपने विशाल संपत्ति का बंटवारा कर दिया था और हंसा के पिता को सावंतवाड़ी में घर दे दिया था। माता पिता और भाई के साथ हंसा सावंतवाड़ी रहने चली गईं और मराठी माध्यम से स्कूल की शिक्षा प्राप्त की। उन्होंने भगवत बुआ के अधीन संगीत का भी अध्ययन किया, लेकिन गायन में उनकी कोई खास रुचि नहीं थी। कुछ समय बाद परिवार मुंबई लौट आया और हंसा ने अंग्रेजी माध्यम से पढ़ाई शुरू की। परिवार वित्तीय समस्याओं का सामना कर रहा था। हंसा को स्कूल छोड़ना पड़ा। पिता शराब के आदी हो गए। भाई ने काम करना स्वीकार नहीं किया क्योंकि वो पढ़ाई जारी रखना चाहते थे। अब काम ढूँढने की जिम्मेदारी हंसा पर आ गई। हंसा ने फिल्मों में काम करने का फैसला किया। इनके पिता की एक बहन के पति, प्रसिद्ध अभिनेता, निर्देशक मास्टर विनायक थे। फ़िल्मों में काम करने के लिए समाज के डर से हंसा ने अपना पुराना नाम रतन सलगांवकर छोड़ दिया और हंसा वाडकर के नाम से फ़िल्मों में काम करने लगी। 1936 में बाबूभाई पेंढारकर की Vijaychi Lagne में नायिका के रूप में काम करके इन्होंने मात्र तेरह वर्ष की उम्र में अपना फिल्मी सफ़र शुरू किया। इस फ़िल्म का हिंदी में नाम था शादी का मामला। इसके बाद हंसा ने अलग अलग कंपनियों के लिए अलग अलग फ़िल्मों में काम किया। उन्होंने गोल्डन ईगल मूवी टोन से नियुक्त एक हिंदी विद्वान से हिंदी सीखी। उस समय चेतन आनंद के साथ मीना, प्रेम पत्र, जमाना और राजकुमार जैसी कई हिंदी फ़िल्मों में काम करके वो हिंदी भाषा में पारंगत हो गई। पंद्रह वर्ष की आयु में इन्होंने विवाह कर लिया, लेकिन इनका जीवन कष्टों से भर गया। फिर पैसों की कमी के कारण इन्होंने फ़िल्मों का रुख किया। छह साल के अनुबंध पर Bombay Talkies में शामिल हो गई। 1940 में Bombay Talkies के मालिक हिमांशु राय की मृत्यु के बाद उनकी पत्नी प्रसिद्ध अभिनेत्री देविका रानी से हंसा ने अनुबंध खत्म करने के लिए कहा। देविका रानी ने अनुबंध समाप्त कर दिया, जबकि तीन साल अभी भी बाकी थे। इसके बाद हंसा ने Prabhat Film Company के लिए काम किया, जो उनके सबसे यादगार वर्ष रहे। 1941 में Sant Sakhu में सखू की भूमिका के लिए हंसा को आज भी याद किया जाता है। 1944 में प्रभात बैनर की राम शास्त्री फ़िल्म भी बहुत मशहूर हुई। हालाँकि इस फ़िल्म के लिए हंसा को तमाशा नर्तक की भूमिका के लिए अलग से प्रशिक्षण लेना पड़ा था। इसके बाद National Studio और राजकमल कला मंदिर के लिए इन्होंने यादगार भूमिकाएँ निभाई। बाद के वर्षों में 1955 में आई मी तुलास तुझ्या आंगनी, यानी कि मैं तुलसी तेरे आँगन की। इस फ़िल्म में खलनायिका की भूमिका के लिए याद किया जाता है। इस फ़िल्म ने मराठी में सर्वश्रेष्ठ फीचर फ़िल्म का अवार्ड जीता। उन्नीस सौ उनसठ में आई Sangtye Aika फ़िल्म भी खासी मशहूर हुई। इसमें जयश्री गडकर भी इनके साथ थी। कैरियर में बेहद ख्याति प्राप्त होने के बावजूद इनका व्यक्तिगत जीवन बिल्कुल अच्छा नहीं था। पति के साथ अलगाव हो गया। तरह तरह की मानसिक और शारीरिक यातनाएँ इन्हें झेलनी पड़ी। इनकी बेटी से भी इनको अलग कर दिया गया। फिर भी इन्होंने हिम्मत नहीं हारी। ये लगातार जीवन से संघर्ष करती रही। इनके जीवन की कहानी इतनी प्रेरणादायक थी कि आगे चलकर सन 1977 में श्याम बेनेगल ने इनके जीवन पर एक फ़िल्म ही बना डाली। इस फ़िल्म का नाम था भूमिका और इस फ़िल्म में स्मिता पाटिल ने हंसा के जीवन चरित्र को निभाया था। ये फ़िल्म कई पुरस्कारों से सम्मानित हुई। मात्र सैतालीस साल की उम्र में सन 1971 में इनका निधन मुंबई, महाराष्ट्र में हो गया। इनका विवाह बंदरकर से हुआ 6 सितंबर उन्नीस को। Wadkar की फ़िल्म मेरा गाँव के पूरा होने के बाद उनकी बेटी रेखा का जन्म 1942 में हुआ। Wadkar ने कई नाटकों में काम किया। उनकी मुलाकात अभिनेता राजन जावले से हुई, जहाँ उनके साथ एक ऐसा रिश्ता बना जो उनकी मृत्यु तक चला। इनकी कुछ प्रमुख फ़िल्मों के नाम दोस्तों 1936 में आई Vijaychi Lagne, हिंदी और मराठी दो भाषा में थी। हिंदी में इसका नाम था शादी का मामला है। उन्नीस में आई आधुनिक युवा 1938 में आई बहादुर किसान 1938 में आई स्नेह स्नेह 1938 में आई जमाना, उन्नीस में आई नवजीवन, उन्नीस में दुर्गा 1940 में आज़ाद, उन्नीस में अपराधी 1941 में Sant Sakhu 1942 में अपना पराया 1942 में मेरा गाँव 1942 में दिल लगी 1944 में मीना 1944 में रामशास्त्री 1945 में आरती उन्नीस में Lokshahir Ram Joshi उन्नीस में गौरव 1948 में मेरे लाल 1948 में धन्यवाद, उन्नीस उनचास में पंडिरेचा पाटिल, उन्नीस उनचास में संत जनाबाई, उन्नीस सौ इक्यावन में मुखिया की बेटी 1955 मैं तुलस तुया आंगात, उन्नीस में जय नार रूप सुंदरी, उन्नीस सौ अड़सठ में धर्मकन्या। दोस्तों, एक बार फिर से मैं इनके बारे में संक्षिप्त में जानकारी देना चाहूँगा। हंसा Wadkar का वास्तविक नाम रतन सलगांवकर था। इनका जन्म 1923 को मुंबई, महाराष्ट्र में हुआ। इनकी मृत्यु 1971 को मुंबई, महाराष्ट्र में हुई। ये 1936 से लेकर उन्नीस सौ अड़सठ तक लगातार फ़िल्मों में सक्रिय रही। इनके पति का नाम था जगन्नाथ बंदरकर। इनकी एक पुत्री है जिसका नाम रेखा है। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों मैंने आपको जो जानकारी दी है वो आपको ज़रूर अच्छी लगी होगी। तो इसी के साथ अपने दोस्त प्रदीप कुमार बांगड़े को इस कार्यक्रम से जाने की इजाज़त दीजिए। नमस्कार, जय हिंद।